बिहार में हुआ बड़ा रेल हादसा। दानापुर बक्सर रेलखंड पर रघुनाथपुर रेलवे स्टेशन के समीप बुधवार की देर रात लगभग नौ बज के पैंतालीस मिनट पर 12506 डाउन नॉर्थ ईस्ट एक्सप्रेस बेपटरी होकर दुर्घटनाग्रस्त हो गई। इस हादसे में ट्रेन के छह डिब्बे पटरी से उतर गए हैं, वहीं एक डिब्बा दूसरे डिब्बे पर चढ़ गया। इस दुर्घटना में चार यात्रियों की मौत की खबर है, वहीं सौ से अधिक संख्या में यात्री घायल हुए हैं। हालाँकि कितने यात्रियों की मौत हुई है और कितने घायल हुए हैं, इसकी आधिकारिक तौर पर पुष्टि नहीं हुई है। रेलवे और स्थानीय प्रशासन के अधिकारी व कर्मी राहत बचाव में जुटे हुए हैं। दुर्घटना की सूचना पर डुमराव के एसडीओ कुमार पंकज सहित ब्रह्मपुर थाने की पुलिस राहत और बचाव कार्य के मौके पर जुटी हुई है। वहीं घटना स्थल पर लोगों की भीड़ जमा है। आम लोग भी बचाव के कार्य में जुटे हुए हैं। रेल सूत्रों ने बताया कि बक्सर से खुलने के बाद नॉर्थ ईस्ट एक्सप्रेस अपनी रफ्तार में चल रही थी। वहीं रेल सूत्रों ने बताया कि रघुनाथपुर रेलवे स्टेशन के समीप पॉइंट चेंज करने के दौरान ट्रेन तेज झटके के साथ दुर्घटनाग्रस्त हो गई। ग्रामीणों ने बताया कि रघुनाथपुर पश्चिम गुमटी के समीप तेज आवाज के साथ ट्रेन के डिब्बे बेपटरी होकर पलट गए। पल भर में डिब्बे में यात्रियों की चीख पुकार मच गई। रात होने के बाद भी रोने चिल्लाने की आवाज सुनकर आसपास के लोग उस ओर दौड़े और इसकी सूचना तत्काल प्रशासन को दी गई। इसी बीच सीमांचल एक्सप्रेस, गुवाहाटी राजधानी, विभूति एक्सप्रेस, पंजाब मेल समेत अन्य कई ट्रेनों का रूट बदला जा रहा है। वाराणसी से ही दूसरे रूट की ट्रेनें को क्यूल भेजा जा रहा है। 12149 दानापुर पुणे एक्सप्रेस दानापुर में ही खड़ी है। मौके पर राहत ट्रेन रवाना हो चुकी है। वहीं दानापुर डीआरएम जयंत कुमार चौधरी और सीनियर डीसीएम सरस्वती चंद्र मौके पर रवाना हो चुके हैं।